क्या सानिया से सच में तलाक ले रहे हैं शोएब मलिक? पाकिस्तानी क्रिकेटर ने तोड़ी चुप्पी, किया अब तक का सबसे बड़ा खुलासा. भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा और पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक के तलाक को लेकर कुछ समय से काफी खबरें सामने आ रही हैं. आलम यह कि सानिया शोएब के तलाक की खबरें उनके reality talk show the Mirza Malik show से भी ज्यादा सुर्खियां बटोर रही हैं. बावजूद इसके दोनों की तरफ से तलाक को लेकर कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया था, लेकिन जब शोएब सानिया के तलाक की चर्चाएं तेज होने लगी तब आखिरकार पाकिस्तानी क्रिकेटर ने इन खबरों पर अपना रिएक्शन दिया है. शोएब मलिक ने सानिया मिर्जा के साथ चल रही तलाक की खबरों पर अपनी चुप्पी तोड़ी है. उन्होंने इस मामले को अपना निजी मामला बताया है. हाल ही में एक न्यूज पोर्टल को दिए अपने एक इंटरव्यू में शोएब मलिक ने कहा कि ये उनका निजी मामला है और इसे उन दोनों पर ही छोड़ देना चाहिए. शोएब ने इस बयान के जरिए ये बताने की कोशिश की है कि पूरे मामले में मीडिया का दखल देना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा. शोएब मलिक ने यह भी कहा कि सानिया और वो अलग होने के बारे में किसी भी सवाल का जवाब नहीं देंगे. रिपोर्ट्स के मुताबिक शोएब मलिक और सानिया मिर्जा कई तरह के शो के लिए अनुबंध और कानूनी दांव पेच की वजह से तलाक को लेकर आधिकारिक बयान नहीं दे रहे हैं. कथित तौर पर दोनों ने तलाक की आधिकारिक घोषणा इसलिए नहीं की क्योंकि उन्हें कुछ पेशेवर प्रतिबद्धताओं को एक साथ पूरा करना है, जिसमें उनका OTT show the Mirza Malik show भी शामिल है. वहीं पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो शोएब मलिक ने सानिया मिर्जा को धोखा दिया है, जिसके चलते तलाक की नौबत आ गई है. दरअसल शोएब मलिक ने पिछले साल आयशा उमर के साथ बोल्ड फोटोशूट करवाया था. इस फोटोशूट के बाद से ही आयशा के साथ शोएब का नाम जुड़ने लगा था. शोएब मलिक ने फोटोशूट को लेकर कहा था कि क्रिकेटर होने के चलते उन्हें मॉडलिंग की समझ नहीं थी, लेकिन इस फील्ड में आयशा ने मेरी बहुत मदद की थी. इसी बात को लेकर सानिया मिर्जा शोएब मलिक से काफी नाराज हुई हैं. हालांकि पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक ये भी कहा जाता है कि स्टार जोड़ी पहले से ही तलाकशुदा है. पाकिस्तान में शोएब की मैनेजमेंट टीम के करीबी सूत्र ने इस खबर की पुष्टि भी की थी. आपको बता दें कि सानिया मिर्जा के पिछले महीने किए गए कुछ इंस्टाग्राम पोस्ट से भी दोनों के तलाक की खबरों को काफी बल मिला था. सानिया मिर्जा ने अपने बेटे इजहान के साथ एक तस्वीर शेयर करते हुए लिखा था, वो पल जो मुझे सबसे मुश्किल दिनों में ले जाते हैं. सानिया ने अपनी पोस्ट में लिखा था, टूटे हुए दिल कहाँ जाएं, वो अल्लाह के पास जाएं. आपको बता दें कि सानिया मिर्जा और शोएब मलिक 12 अप्रैल 2010 को शादी के बंधन में बंधे थे. शादी के 8 साल बाद सानिया और शोएब के बेटे इजहान मिर्जा मलिक का जन्म हुआ था. शादी के बाद से ही सानिया और शोएब दुबई में रह रहे हैं. इस खबर में फिलहाल इतना ही. तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ.